सर्वे भवन्तु सुखिनः। आरती हे मात मेरी पर विशेष। भाग एक। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। लेख का उद्देश्य सत्कर्म द्वारा आध्यात्म की लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रेरित करना है। हम उस अदृश्य शक्ति को चाहे किसी भी रूप में मानते हों, वह अदृश्य है और इसीलिए उसकी अनुभूति अंतर में ही संभव हो पाती है। उसका स्वरूप एक ही है। जिस तरह रक्त का रंग लाल होता है, चाहे वह रक्त जलथर का हो, थलचर का हो, नभचर का हो, रक्त का रंग एक ही होता है। इसी तरह आध्यात्म की राह में उस अदृश्य शक्ति का जो रूप अंतर में दिखाई देता है, वह भी एक ही है, यानी कि ज्योति प्रकाश। इसी तरह अंतर में जो नाम धुन शब्द सुनाई देता है, वह भी एक ही है। चाहे प्रकाश दिखाई दे, चाहे शब्द धुन सुनाई दे, दोनों के ही कारण परमानंद की अनुभूति होती है। कोई किसी को भी मानता हो, किसी भी मत का हो, किसी भी धर्म का हो, ज्योति धुन शब्द परमानंद यह सभी मनुष्यों में विद्यमान है। चाहे बाहर से विविधता दिखाई देती हो, लेकिन अंतर में कोई विभेद नहीं। आंतरिक दृष्टि से सभी समान हैं, चाहे आस्तिक हो या नास्तिक। संसार में सभी की मान्यताएं अलग अलग हैं। एक आस्तिक, जिनके लिए सत्कर्म महत्वपूर्ण है और अदृश्य तत्व आत्मा परमात्मा में आस्था है। आस्तिक भी दो तरह के होते हैं। एक निराकार को मानने वाले, दो साकार को मानने वाले। दो नास्तिक, जिनके लिए सत्कर्म ही महत्वपूर्ण है और अदृश्य तत्व आत्मा परमात्मा गौण है। यानी कि कोई निराकार को मानता है, कोई मूर्ति पूजा को मानता है, कोई आत्मा को मानता है, कोई ना आत्मा को ही मानता है और ना ही परमात्मा को ही मानता है। लेकिन चाहे आस्तिक हो अथवा नास्तिक, अधिकतर समस्त दर्शनों में एक समान सिद्धांत विद्यमान है, निष्काम सात्विकता का। निष्काम सात्विकता ही वह सीढ़ी है जो मनुष्य के मन को प्रेम, करुणा, दया भाव से परिपूर्ण कर देती है। सत्य, अहिंसा, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, प्रणिधान से मन को सराबोर कर देती है। मन को विकारों से रहित कर देती है। काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह, राग, द्वेष। निष्काम सात्विकता ही वह साधन है, वह माध्यम है जिसके द्वारा अदृश्य शक्ति की अनुभूति संभव हो पाती है। लगातार दो।